दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल स्वास्ते एवं वास्तु टेप्स को और साथ ही दबाईए इस बैल आइकन को ताकि आप पासके हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले नमस्कार दोस्तो दोस्तो आजकल ज्यादतर लोगों को बड़े हुए पेट की शिकायत है अनावश्यक चरवी जब हमारी कमर के चारो ओर जमा हो जाती है तो बैली फैट की स्थिती हो जाती है इस अनावश्यक फैट के कारण कई तरह की स्वास्ते समस्याय हो जाती है इस अन पानपान में आपको थोड़ा सा परिवर्तन करना है और सयम वरत कर आप अपने पेट को बड़ी असानी से कम कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप वजन कम करना चाहते हैं तो सबसे पहले पीजा केक और दूसरे फास्ट फूड से तौबा कर लीजिए इन चीजों को छोड़ने के साथ ही अपनी डाइट में हरी चीजों को शामिल कीजिए तो इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कुछ बहुत इसांसेटिब बैली फैट कम करने के लिए तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप वाकरी बैली फैट कम करना चाहते हैं तो सबसे पहले सौफ्ट ड्रिंक और soda drink पीना छोड़ दें हाली में एक research के मुताविक प्रति दिल एक glass of drink पीना आपकी कमर का size बढ़ा सकता है उसके अलवा दोस्तों कुछ लोगों को हर समय कुछ ना कुछ खाने की आदत होती है हमारे खान पान के भी कई नियम कानून होते हैं ऐसे में जरूरी है कि हम उसी समय खाएं जब हमें वाकी भूक मैसूस हो खान पान के नियमों को पालन करने से भी हम अपने belly fat को नियंतरित कर सकते हैं दोस्तों शायद आपको यकीन ना हो लेकि नियमित रूप से अखरोट खाने से वजन कम करने में मदद मिलती है हर रोज अखरोट खाने से शरीर का अतिरिक fat दीरे-दीरे कम होने लगता है यह है वजन कम करने का सबसे असान तरीका है हरी बीन्स खाना भी वजन कम करने के लिए बहुती फायदेवन्थ है इसमें soluble fiber भरपूर मातरा में होते हैं जिससे belly fat कम करने में काफी मदद मिलती है दोस्तो चाय या कॉफी के स्थान पर green tea पीने की आदत भी आपको belly fat कम करने में मदद करेगी इसके अलावा green tea पीना स्वास्ते के लिहाद से चाय और कॉफी दोनों से बहुती बढ़िया विकल्प है आप खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए तो काले मिल्च का इस्तवाल करते होंगे लेकिन इसका इस्तवाल belly fat कम करने में भी किया जा सकता है तो दोस्तों ये थी belly fat कम करने के कुछ बहुती असान से टिप्स आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो अवश्य पसंद आई होगी अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूले और किसी भी तरह का सवान ये सुजा हो तो हमें कमेंट करके भी जरूर बताएं धन्यवाद